आज बनाएँगे बहुत ही टेस्टी lauki ki sabji एकदम सिंपल तरीके से, बिना प्याज, बिना लहसुन के, सेंधा नमक के साथ, जिसे आप व्रत में भी खा सकते हैं। हमारे यहाँ छठ पूजा में या कोई भी पूजा में नहा खा के दिन ये सब्जी बनता है। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, स्वागत है आपका Jyoti ki pakshala में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने लिया है एक कद्दू, हमारे यहाँ कद्दू भी बोलते हैं इसे, और लौकी। तो इसे सबसे पहले कट करेंगे। तो ये अपने खेत का है, तो जितना बनाना हो मैंने आधा ही मैं सिर्फ बना रही हूँ। तो इसे अच्छे से पहले छील लेंगे, छील करके एक बार फिर से धो लेंगे और फिर इसे कट करेंगे। तो इस तरह से कट करेंगे। और लौकी में कभी इधर उधर रहता है ना हल्का फुल्का दाग, तो उसको भी कट कर लेंगे और फिर काटेंगे इसे। तो बारीक काट लेंगे, पतला पतला इस तरह से। और हल्का फुल्का जो दाग दिख रहा है ना, इसे भी काट के हटा देंगे। तो ये देखिए मैंने लौकी को काट लिया है। अब चलते हैं, एक कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें डालेंगे सरसों तेल। तो मैं सरसों तेल में बना रही हूँ, आप जो भी तेल खाते हो उसमें बना सकते हैं। तेल गर्म हो जाए तो डालेंगे तेज़पत्ता और जीरा, साथ में डाल देंगे लाल मिर्च। तो लौकी का सब्जी में ना तीखा ज़्यादा नहीं अच्छा लगता है, तो हल्का ही लाल मिर्च ही डालिएगा तो ज़्यादा टेस्ट अच्छा आएगा। बस इतना ही डालेंगे। फिर हम डाल देंगे लौकी को, मिक्स कर देंगे ताकि नीचे से जीरा मिर्ची ज़्यादा जले नहीं। अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर कवर करके पकाएंगे। और थोड़ी देर के बाद हल्का जब लौकी गल जाए, पक जाए तो डाल देंगे नमक। पहले नहीं डालते हैं क्योंकि लौकी गलता है ना, कम हो जाता है, तो इसलिए। तो अच्छे से बीच बीच में चलाते हुए ये देखिए हम चेक करेंगे पहले, लौकी अगर पक जाता है ना तो उसके बाद इसमें जो मिर्ची तेज़पत्ता ये डाले थे ना उसको पहले निकाल लेंगे। ये देखिए, और इस उसके बाद ये दाल मथने वाला मथानी दाल घोटनी लेकर के इसको अच्छे से मैश कर देंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, एकदम सिंपल तरीके से। नमक हमने सेंधा डाला है।
तो इस तरह से एक बार बना के देखिएगा। बिल्कुल कोई भी मसाला नहीं, नहीं प्याज न लहसुन, बहुत ही टेस्टी सब्जी लगता है। हमारे यहाँ हर फेस्टिवल में नहा खाए को बनता है और बहुत ही हेल्दी होता है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।